हलो दोस्तों ऑनलाइन फार्म में आपका स्वागत है आर्पी सी एईव एलडी सी जे एसी गुरूब डी एंटी पीसी और विहार दरोगा और सुधा डेरिये स्पेसल चल रहा है लगतार दोस्तों तो देखें मॉक टेस्ट का आज आठमा दिन है दोस्तों और करेंट अफेर क को लाइक कर्के जरूर जाएगा दोस्तों रसूर करते हैं कि स्क्रीन पर है जेम्स ब्रान्ट का किरदार निभाने वाले किस अभिनेता निधन में हो गया है दो किरदार निभाने वाले किस अभिनिता का निधन नॉवंबर 22 में हो गया है सान कानरी पियर्स ब्रसनान रोजर मूर और ड्रेनियल क्रेग कौन है इसका सही इंसर होएगा सान क्रानरी ठीक है दोस्तों चलिए दूसरा कोश्चन है कि किस राज्य ने भूमी और संपत्ति पंज है राजस्थान तो इसका सही इंसर क्या हो जाएगा दोस्तों सही इंसर हो जाएगा तेलांगाना ठीक है दोस्तों आप लोगों को कई बर मैं कर चुका हूं दोस्तों और अभी भी कर रहा हूं कि जैसे मैं कोश्चन बोलता हूं और option देता हूं तो आप लोग एंसर देने क कोशिस कीजिए ठीक है दोस्तों यदि नहीं हो पाता है तो कमेंट बॉक्स खोल कर वहां पर लिखने की कोशिस कीजिए इस तरह आपको कोश्चन याद होंगे दोस्तों और आप तीन बार वीडियो को को रिमाइंड करके देखेगा सारा कोशन आपको याद हो जाएंगे यह दरोगा में एंटी-पीसी में और सुधार डियरी का जो एक्जाम सत्र को है उसमें भी सभी बहुत काम देने वाला है चलिए तिसरा कोशन बताता है दोस्तों तिसरा कोशन है दोस्तों निम्लीखित में से किसे हाल ही में आसकर दुहर बीस में सर्वस रिष्ट अभिनेता का प्रश्कार प्रदान किया गया है अप्शन ए है ब्रेंड पीट बी है जोकिन फिनिक्स सी है डोलांड सिल्वेस्टर और डी है जॉन माइकेंजी तो इसका सही एंसर क्या हो जाएगा दोस्तों बताइए इसका सही हो जाएगा जोकिन फिनिक्स क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही एंसर हो जाएगा जोकिन फिनिक्स चलिए चौथा नमर कोशन देखिएगा दोस्तों भारत का पहला महात्मा गांधी कन्वेंशन सेंटर किस अफिर की देश में खोला गया है अप्शन A है कांगो, B है नाइजेरिया, C है घाना, D है केन्या तो सही अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों चोथा का इसका सही अंसर हो जाएगा नाइजेरिया ठीक है दोस्तों, चलिए पांचनमर कोशन देखिएगा दोस्तों पांचनमर कोशन है कि अक्टूबर दो हजारञव में किस कमपणी ने भारत में महारतन कमपणी का दरजा दिया गया है किस कंपनी को महारत ने कंपपनी का दरज़ा दिया गय हyou अप्सन हे एस्पीसी एल बी है पीजीसी राजय को दोनों को महारत कंपनी का दरजा प्राप्थ हुआ है चलिए दोस्तों अगला कोचों देखते हैं प्लेशल किस राज्य को बर्स पमक्र perfect देखें पुरसकार प्रदान किया गया है तो option A है पंजाब B है बिहार C है सिक्किम और D है हर्याणा तो बताएएगा इसका answer क्या हो जाएगा अपना बिहार इसका answer सही answer है बिहार को चलिए साथ नमर कोचन देखिए किस राज्य में देश का पहला अपसिस्ट पोर्टल शुरू किया गया है option A है मध्य परदेश B है उत्तर परदेश C है तमिल नाडू और D है आंध्र परदेश तो इसका सही answer क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही answer हो जाएगा तमिल नाडू ठीक है दोस्तों चलिए आठ नमबर कोश्चन देखते हैं दोस्तों हाल ही में हाल ही में किस राज्य के ग्रीन एंव वाइट टी को टी मिस चाय को जी आई टेग परदान किया गया है option A है असम B है सिक्किम C है मिघाले और D है पच्छिम बंगाल इसका सही अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों बताएगा आठ नमबर का सही अंसर क्या हो जाएगा आठ का सही अंसर हो जाएगा पच्छिम बंगाल ठीक है दोस्तों आठ का सही अंसर क्या हो जाएगा पच्छिम बंगाल पच्छीम बंगाल की ग्रीन और वाइटी को GI टेग परदान किया गया है चलिए नौ नमर कोशन देखिएगा दोस्तों यूवाश्री और पण योजना की शुरुवात किस राज्य सरकार ने की है अप्शन ए है उत्तर पदेश, बी है पच्छीम बंगाल, सी है मत्य पदेश और डी है 36 गण तो इसका सही एंसर क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही एंसर हो जाएगा पच्छीम बंगाल पच्छी मंगाल को युवा स्री अरपण योजना की शुरुवात की है ठीक है दोस्तों चलिए आगला कोशन है कि नीमन में से किस देश ने फीफा अंडर 17 विश्चोकब दोहर 19 जीता है अपसन ए है ब्राजील बी है मेक्सिको सी है फ्रांस और डी है नीदरलेंड तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों ब्राजील इसका सही अंसर हो जाएगा चलिए दोस्तों अगला कोशन देखते है चलिए अगला कोशन है दोस्तों हाल ही में हाल ही में कौन सा सहर पॉल प्रूशन का भी टेक्स लगेगा अप्शन ए है पेरिस बी है लंदन सी है आयरलेंड और डी है सिंगापूर तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों लंदन ठीक है दोस्तों चलिए नेश्ट कोचन देखिए किस राज्य सरकार ने किसोरियों के लिए उजाला किनिक को इसका सही अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही एंसर हो जाएगा राज़च्थान ठीक है दो है टो अगले फिर से वीडियो में किसी फॉर्म के साथ या फिर मॉक टेस्ट के साथ ठीक है दोस्तों इसी तरह की और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल पर यह दिन नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा हां दोस्तों एक सीज और बताना था कि आज कुछ कम ही कोशन रहा क्य अलाइन फार्म पर ही तुरंत जो है इंटर्व्यू के लिए एक मॉक टेस्ट शुरू किया जाएगा और साथ में ही आपको जो निबंध लिखने वाला है उसके लिए भी आपको एक मॉक टेस्ट शुरू किया जाएगा लगभग 15-20 दिन का आपको टाइम मिलेगा और 20 दि हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दूस्तों चलिए थैंक्यू आज के लिए इतना ही